रणवीर कपूर का नया आश्याना बनकर तैयार हो गया है। की शादी की डेट से लेकर उनकी शादी का वेनू तक फाइनल कर लिया गया है। किया गया है। वहीं बताया जा रहा है कि शादी के बाद रणवीर कपूर अपनी नय आश्याने में आलिया भट का ग्रही प्रवेश करवाएंगे। आपको बता दें कि रणवीर कपूर का ये नया आश्याना रिशी कपूर और नितु कपूर के बंगले कृष्णा राज को तोड़ कर बनाया गया है। ये एक नई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाई गई है। बीते कई महिनों से इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन का काम जोर शोर से चल रहा है। यो तो ये पूरी बिल्डिंग 15 मंजिला होने वाली है जिसे बनने में 6 साल का लंबा वक्त लगेगा। हलाकि इस रेजिदेंशल टावर के पहली 5 मंजिल पर बने अपाटमेंट्स कपूर परिवार के लिए रखे जाएंगे। जानकारी के अनुसार बिल्डिंग के फ़र्स्ट और सेकेंड फ्लोर परिस्तित अपाटमेंट नेतु कपूर और रणवीर आलिया के होने वाले हैं। बाकी के अपाटमेंट्स को किराये पर दिया जाएगा। अब ये सभी अपाटमेंट्स बनकर पूरी तरह से तयार हैं। रणवीर के नए घर में स्विंग पूर, ओपन एर एंपिटेटर और अन्य कई आधुनिक सुवधाय होंगी। लेकिन इन सब के अलावा भी रणवीर के नए घर, एक चीज बेहत खास होगी और वो है उनके दिवंगत पिता और अभिनिता रिशी कपूर की यादे। जेहां कहा जा रहा है कि रणवीर के नए घर का एक कमरा रिशी कपूर को समर्पित होगा। वहें रणवीर कपूर और आलिया ने अपने नए घर को डिजाइन करने में काफी मेहनत और समय लगाया है। इस दोरान रणवीर की मा नीतू भी अपने दोनों बच्चों को घर बनाने में जुड़ी तमाम नई जानकारियां और अनुभव के हिसाब से गाइड करती रही। रिपोर्ट्स के अनुसार रणवीर और नीतू इस घर में रिशी कपूर की सभी यादों को भी सजोग कर रखना चाहते हैं। इसमें 30 अप्राइल को कैंसर की वचा से रिशी कपूर का निधन हो गया था। उनके निधन के बाद रणवीर कपूर को हर पल उनकी कमी खलती है। इसलिए उन्होंने अपने नए घर में अपने पिता का पूरा खायाल रखने का सूचा है। जैसे कि रणवीर को हमेशा ये महसूस होता रहे कि नए घर में रणवीर और फैमली के साथ रिशी कपूर भी रहते हैं।